हेलो एवरीवन, मैं हूँ रेखा और मेरे यूट्यूब चैनल Apni Rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं आपके साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जिसे देखते ही दौड़ पड़ेंगे आप बनाने को और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और मज़ेदार होने वाली है हमारी आज की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी आलू और सूजी के Snacks की रेसिपी। बच्चों की ऑल टाइम फेवरेट है, घर में हर किसी को ये पसंद आएगी, लेकिन बच्चों को काफ़ी ज़्यादा पसंद होती हैं ऐसी चीज़ें। तो चलिए आज बच्चों की मनपसंद का कुछ बना लेते हैं बिना देरी किए। बच्चे अक्सर बाहर की चीज़ें बहुत ही ज़्यादा खाते हैं, तो बच्चों को बाहर की चीज़ों से बचाइए और घर पर कुछ ऐसा बनाकर खिलाइए जिससे कि बच्चे भी आपकी सारी जो भी चीज़ें बनाते हैं दीवाने हो जाएंगे और बाहर की चीज़ें खाना छोड़ देंगे। तो चलिए शुरू कर लेते हैं रेसिपी। यहाँ पर इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने लिया है एक cup, ये है सूजी और ये बारीक वाली सूजी है। अगर आपके पास मोटी वाली सूजी हो तो आप उसे मिक्सी में पीस करके बारीक कर लीजिए। चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे मैंने रख दिया एक कढ़ाई और इसमें डाल दिया एक बड़ा चम्मच तेल। तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा, आधा छोटा चम्मच राई। दोनों को अच्छे से चटकने देते हैं। दो हरी मिर्च को मैंने अच्छे से बारीक कट करके इसमें डाल दिया है। अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो एक cup हमने सूजी ली थी, उसी के हिसाब से हम इसमें डालेंगे दो cup पानी। पानी के हल्का सा गर्म होते ही हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच नमक, एक छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स, आधा छोटा चम्मच भुना हुआ जीरा, आधा छोटा चम्मच चाट मसाला और एक बड़ा चम्मच हम इसमें डाल देंगे तिल। तिलों को मैं सेक कर रखा था तो थोड़े से तिल मैंने इसमें डाल दिए, बहुत ही बढ़िया टेस्ट और फ्लेवर के लिए। आपके पास हो तो आप ज़रूर डालिए। अच्छे से इनको पका लेते हैं। पानी में एक उबाल आ गया है। अब हम इसमें डालेंगे सूजी जो हमने एक cup ली थी। तो मैं यहाँ पर cup गीला हो गया पानी की वजह से, तो मैंने पहले से ही मेजरमेंट करके रखा था। सूजी को हम पानी में डाल देते हैं, अच्छे से कर लेते हैं सारी चीज़ों को मिक्स। और सूजी थोड़ी देर में ही सारे पानी को ऑब्जर्व कर लेगी। बहुत ही अच्छे से हमें इसको चलाना है, बढ़िया से इसको मिक्स करना है। और सूजी के हम डालते हैं तो थोड़े से लम्स वगैरह आते हैं, लेकिन आप इसको लगातार चलाते रहिए, सारे लम्स मिट जाएंगे आसानी से। अब हम इसको फटाफट से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से सूजी का मिक्सचर बन करके तैयार होगा। आप देख सकते हैं कितना बहुत ही अच्छा लग रहा है, बहुत ही अच्छे से ये सेट हो गया है और अच्छे से ये फूल कर काफ़ी बड़ी हो गई है सूजी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा भरा धनिया डाल दिया है। अब हम गैस को बंद कर देते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हमारा मिक्स रेडी हो जाता है। आप देख सकते हैं कि इसका थोड़ा सा एक लड्डू सा बन रहा है। तो बस हम गैस को बंद करके और इसको थोड़ा सा ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं और इसको एक अलग बर्तन में नीचे निकाल लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जब तक मिक्स थोड़ा सा ठंडा हो रहा था तब तक मैंने यहाँ पर आलू उबाल लिए थे। यहाँ पर चार मैंने मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, इनको यहाँ पर मैंने कद्दूकस कर लिया है। आलू मेरी रेडी है। चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो यहाँ पर मैंने जो मिक्स था उसको इस थाली में निकाल लिया है, हल्का सा ठंडा हो गया है।
हम इसके हाथ लगा सकते हैं, बस इतना सा ठंडा हो जाना चाहिए। फटाफट से हमें सारे काम करने हैं। जो आलू को हमने कद्दूकस करके रखा था, इसको डाल देते हैं। और यहाँ पर लिया है मैंने एक बड़ा चम्मच cornflour. अगर आपके पास ये नहीं है तो आप यहाँ पर चावल का आटा भी ले सकते हैं। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप यहाँ पर मैदा ले सकते हैं। मैदा भी आपके पास नहीं है तो आप यहाँ पर थोड़ा सा बेसन ले सकते हैं। हम इसको अच्छे से डो लगा करके तैयार कर लेंगे सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके। तो यहाँ पर आप अगर ये हाथों के आपको लग रहा है कि चिपक रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा तेल लगा सकते हैं। हम इसे दस मिनट के लिए कवर करके रख देते हैं, जिससे कि सारा डो अच्छे से सेट हो जाएगा और बहुत ही बढ़िया से ये बन करके तैयार होगा। तो यहाँ पर दस मिनट ख़त्म हुए, हम देख लेते हैं हमारे मिक्स को। तो ये देखिए हमारा बहुत ही बढ़िया सा मिक्स बन करके तैयार हो गया है। और अगर आपको लग रहा है कि ये थोड़ा चिपचिपा सा है, हाथों के चिपक रहा है, नीचे थाली के चिपक रहा है, तो आप इसके थोड़ा सा Oil या घी लगा सकते हैं। अब हम इसमें से थोड़ा सा मिक्स ले करके और हाथों से थोड़ा सा इसकी लोई सी बना लेते हैं। यहाँ पर हम जैसे रोटी बनाते हैं बस उस तरीके की हमें छोटी सी लोई बना करके तैयार कर लेनी है। अब यहाँ पर आप चाहो तो एक चॉपर ले सकते हैं जिस पे हम सब्जी वगैरह कट कर सकते हैं वो वाला, या फिर आप एक चकला ले लीजिए, उस पर आप इसको एक लंबा सा शेप दे दीजिए हाथों से। तो यहाँ पर मैंने इस तरीके से इसको एक लंबा सा शेप दे दिया है। अब हम इसकी एक नाइफ़ लेके और अच्छे से छोटी छोटी सी कटिंग कर लेते हैं। आप चाहो तो इसको राउंड शेप में भी आप इसकी लोई बना सकते हैं, जैसी छोटी छोटी सी आपको पसंद है उस तरीके से आप इसको शेप दे सकते हैं। तो यहाँ पर इस तरीके से मैंने इसको शेप दे दिया है इस तरीके से, और थोड़ा सा हाथों से हम इसको ठीक कर लेते हैं। अब आप देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त हमारा नाश्ता बनेगा जब हम इस तरीके से बना करके तैयार करेंगे। तो सारी सूजी के जो हमारा मिक्स है उससे हम इसी तरीके से ये आलू बाइट होते हैं ना मार्केट में मिलते हैं बिल्कुल, बस उसी तरीके से हमें इनको भी बना करके सारे बाइट्स को बना करके तैयार कर लेने हैं। जो भी हमारा मिक्स बचा है उससे भी हम इसी तरीके से उनके भी बाइट बना करके तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है बाइट देखने में। और जब हम इसको तेल में फ्राई करेंगे तो बहुत ही ज़बरदस्त इसका टेस्ट आएगा। तो हमारा जो बाकी मिक्स है उसको भी हम इसी तरीके से बना करके तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने सारे मिक्स के बहुत ही बढ़िया से आलू बाइट्स तैयार कर बना करके तैयार कर लिए हैं। अभी मेरा थोड़ा सा और मैंने बचा लिया था, उसको मैं बाद में राउंड शेप में बनाऊंगी। तो अभी हम इसको फ्राई कर लेते हैं तेल में। तो तेल मैंने पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था, तेल अच्छे से गर्म हो गया है। एक एक करके हम सारे आलू बाइट्स को इसमें डाल देते हैं। तो यहाँ पर हम एक एक करके सावधानी से इसमें डालना है क्योंकि तेल काफ़ी गर्म है, तो सावधानी से हमें सारी चीज़ों काम सारे काम करने हैं। फटाफट से हमें इसको डाल के उलट पुलट करते हुए अच्छे से इनको सेकने हैं। और हमारे सारे आलू बाइट्स एकदम बहुत ही अच्छे से सिकने चाहिए, ऊपर नीचे चारों तरफ से, जब इनका टेस्ट बढ़िया आएगा। और अच्छे से धीमी आंच पर हमें इनको सेकना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हल्के से ये सिक गए हैं। हमें इनको थोड़ा सा हिलाते हुए चारों तरफ से अच्छे से सेक लेना होगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, फटाफट से ये सिक जाएंगे। लेकिन हमें इनको उलट पुलट करते रहना है बीच बीच में।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने बढ़िया से हमारे आलू और सूजी का Snacks बन कर के तैयार हो गया है। फटाफट से ये सिक भी गए हैं, बिल्कुल भी इनको टाइम नहीं लगा है। तो इसी तरीके से हम इनको सेकते हैं तेल में और बहुत ही बढ़िया इनका टेस्ट आता है। तो यहाँ पर सारे आलू बाइट्स मेरे बढ़िया से सिक के तैयार हो गए हैं। तो हम इनको थोड़ा सा उलट पुलट करते हुए सेक के अच्छे से रेडी कर लेते हैं। अब ये अच्छे से सिक चुके हैं तो हम इनको एक छलनी ले करके और अच्छे से निकाल लेते हैं। तो ये देखिए हमारा बहुत ही बढ़िया आलू और सूजी का नाश्ता बहुत ही कम समय में बनकर इस तरीके से तैयार हो जाता है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है देखने में, और जब आप इसे बनाकर खाएंगे ना तो आप हर बार बच्चों को यही टिफ़िन में रखने के लिए बनाएंगे। तो आप देख सकते हैं कितना प्यारा हमारा नाश्ता बनकर के तैयार है। मैंने इसको छलनी में निकाल लिया है। अब हम इसे एक प्लेट में रख लेंगे। तो ये देखिए सारे बाइट्स मेरे कितने बढ़िया से सिक करके तैयार हुए हैं। तेल पहले से ही गर्म है, एक बैच मेरा और बचा था, हम इस बैच को भी अच्छे से सेक लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा दूसरा बैच भी बहुत ही बढ़िया से सिक चुका था। तो ये वाला बैच भी हमारा एकदम परफेक्ट तरीके से सिक के तैयार है। तो इसको भी हम छलनी में निकालेंगे। आप देख सकते हैं कितने कम समय में इतना बढ़िया नाश्ता बन करके तैयार होता है और बच्चों को बहुत ही अच्छा लगता है। बच्चे सॉस से, सॉस के साथ इसे खाते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है उनको। और हम बाहर की चीज़ें अक्सर बच्चों को ख़रीदते हैं तो क्यों ना अक्सर बच्चों को घर पे कुछ ऐसा बनाकर खिलाएं जिससे कि बच्चे की भी खुश हो जाए और बाहर की चीज़ें खाने से भी बचे। तो आप कभी-कभी इसे बनाकर बच्चों के टिफ़िन में भी रख सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एक बैच में इस, इनको गोल टाइप में और बना लिए थे, जैसे हम लड्डू वगैरह बनाते हैं बस उसी शेप में मैंने इनको हाथों से थोड़ा सा गोल गोल कर लिया था। और इस तरीके से मैंने दो बैच और बनाए थे, तो मैं इनको भी अच्छे से सेक लेती हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा गोल वाला बैच भी अच्छे से सिक के तैयार है। आप देख सकते हो कितना टेम्पटिंग हमारा नाश्ता बन करके तैयार हो गया है। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारा बहुत ही टेस्टी अमेजिंग नाश्ता सूजी और आलू का बन करके तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं कितने गजब तरीके से मैंने इसे बनाया है, बिल्कुल कम सामान और कम मेहनत में, बिल्कुल घर की चीज़ों से कितने अच्छे से ये नाश्ता बन करके तैयार हो गया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने बढ़िया से ये रेडी हुआ है। तो यहाँ पर मैंने इसे सर्व किया है टोमेटो केचप, थोड़ा सा दही, और यहाँ पर मैंने इमली की थोड़ी सी चटनी बनाई हुई थी दो दिन पहले, तो वो रखी थी, तो बच्चे कभी-कभी इससे भी खा लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है। सच में फ्रेंड्स बहुत ही इजी नाश्ता है, घर पर बनाकर आप सबको खिलाइए और बच्चे तो खुश हो जाएंगे जब आप बनाकर इस तरीके से उनको सर्व करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा सा नाश्ता हमारा बन करके तैयार हो गया है। जब शाम की हल्की फुल्की भूख हो तो भी आप इसे बना करके खा सकते हैं। तो आप इस तरीके से इसे बना करके खाइए, बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा। I hope आपको भी वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को subscribe. Bye bye, thank you for watching my video.